अब math, chemistry, physics और biology डाउट का करिए सपाया doubtnet app के साथ कोई भी question का आप फोटो घीचिए, scan कीजिए और मातर 3 सेकंड में आपको solution मिलेगा link description में है, वहाँ से download कर दीजिए classic, 12, neat, IT, jay, mains and advanced साला का doubt मातर आपको 3 सेकंड में मिलेगा doubt or doubtnet करें, link description में है, वहाँ से download कर दीजिए, doubtnet app को description में वाक्सप नमबर भी है, वहाँ से भी आप मातर 2 सेकंड में अपना कोई भी doubt का solution पूछ सकते हैं hello students, welcome to you on YouTube channel, anytime per high mantra interpass, छात्र छात्राओं के लिए बड़ी ख़बर निकल के आद यह बहुत सारे student wait कर दें कि आखिर मेरा कब से BA, BA, C, B कम में नमांकन होगा क्योंकि बहुत सारे बच्चे थें, जो JP University के थें, बीर कुमर्सिन University के थें, या मगद भी सुविद्याले, बी एन मंडल University या ललित नरायन मिधला University, बीहार University, नलंदा ओपन University, इगनू के जो भी छात्र थें, जो प्रिवियस येर नमांकन से वंचित रह गये थें, वो छात्र भी वेट कर दें, साथ में इस बर जो इंटर का परिछा पास किये हैं, वो लोग वेट कर दें थे, सबसे पहले आपको एनी टाइम पर हाई मंत्रा यूटूब चैनल प्रवाइट करा दा है, ये न्यूज, आपका बीए, बीए, सी, बीकम में नमांकन के लिए कवायत तेज कर दी गई है, बड़ी ख़बर भी हरबड पर चार्थियों के लिए, अभी आपको पता है, पूरे देश में लॉक्डाउन चल रहा है, लेकिन आपका जो फॉर्म भराता है, ओनलाइन भराता है, उसमें आपको मैंने बताया था कि उसमें ये लोग दिकत नहीं करने वाद है, क्योंकि आपका फॉर्म ऑनलाइन भराएगा, नमांकन आपका जून में होगा, जब तक आपका लॉक्डाउन खतम होने का चांस है, तो आप देख सकते बिहार बोर इंटर पास, छातरों के लिए कह सकते बड़ी खुस खबरी है, अगर आप अभी तक हमारे इनवरसीटी न्यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो सब्सक्राइब कर लिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पल-पल का इनवरसीटी न्यूट आपको प्रोवाइट कराएगा, कौन इनवरसीटी मे लिंक है, वहाँ से लाइक कर लिए, फेस्बुक पेज को हमारे अभी तक लाइक नहीं किये हैं, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से लाइक कर लिजिए, आपके पेपर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, आपको एनिटाइम प्रहाई मंतरा जो भी अपडेट देता है, 110% authentic news portal के help से देता है, हम लोग कोई भी फेक वीडियो प्रभाइड नहीं कराते हैं, बहुत सारे बच्चे वेट कर ले थे, क्योंकि बिहार में होता क्या है, बहुत सारे बच्चों को पता भी नहीं रहता है, मामांकन का आवेदन खतम हो जाता है, लास्ट में ये कि आपका नमांकन के लिए portal खोला जाएगा कब से कब, और कब से कब आपका आवेदन होगा, जिसके बाद फॉस्ट मेरिट लिष्ट में मामामे के बाद, बहुत सारे बच्चे अगला बार कम नंबर वाले भी नमांकन ले लिए थे, उन्हें बताया गया था, हमारे तर आपके पेपर स्क्रीन पर देखे, सबसे बड़ी खुसकबरी यहां पर दिखाई दे रहा है, लॉक्टाउन की स्टिती में बीर कुमर्सिन भी स्वीद्याले परसासन ने असना तक पार्ट वज में नमांकन की तैयारी शुरू कर दी है, ये देखिए, ये बीर कुमर्सिन आरा के लिए ही नहीं है, ये मगद इनवर्सिटी के लिए भी है, क्योंकि सब का नमांकन जो होता है, वो इनवर्सिटी मेंजमेंट इनफर्मेशन सिस्टम के तहत होता है, ये लखनाव का कंपनी है, और सब इनवर्सिटी पे एक ही बार ये अप्लोड करती है डाटा, इसक तो आपको एक बात बता रैते हैं आप लोग का जो नामांक दैन्धियर होगा मानने लीजिया आपका गृषी जिला भजपूर है तो आप ग cię के भरो से नहीं । अगर आपका नंबर कम है तब। अगर मानने आपका नंबर कुल ज्याधा है तो आपको दिकत नहीं है लकिन नंबर कम है तो आप दो-तिन जगा डाल दीजिएगा क्योंकि होता क्या है कि देखिए ग्रीजिला में ज्यादा नंबर है सीट कम है तो उसमें आपका चांस कम रहता है ऐसे माल दीजिए आपका गया है तो बगल में जहानाबाद भी तो आप जा सकते है आराम से ट्रेंड से आपका admission होना में प्रत्मिक था इसलिए previous year बहुत सारे बच्चों का नमांकर नहीं हो पाया था इस वीडियो को जितना हो सके आप लोग share कर दिजिए आप लोग का एक-एक share ये छातर हिट में काम करेगा जिससे बहुत सारे बच्चों का previous year मैंने देखा है कि नमांकर नहीं हो पाया बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर फॉर्म का date कब आएगा और फॉर्म का date भी निकल जाता है क्योंकि बिहार का university आपको update देता नहीं है तो इसको जीतना हो सके share कर देजी से एक-एक गाओं का भी परचारती को पता चल सके कि graduation में असनातक में फॉर्म भानाने के लिए कावाया टेज कर दी गई है आप यहाँ पर देख सकते हैं चातर कलियान अध्यक्ष ने बताया कि 20 विद्याले परशासन ने असनातक पार्ट वन सतर 2020-23 में आउनलाइन आवेदन करने की प्रक्रिया एक मई से सुरू होगी बहुत बड़ी अपडेट एक मई से आपका graduation में नमांकन के लिए आवेदन पोटल खोला जाएगा University Management Information System के तहत नमांकन होगा मैंने यहाँ जो भी आपको बात बताये उस बातों को ध्यान से सुनियेगा अगर पूरा follow कर लेते हैं instruction को तो आपका नमांकन होने का probability 80-90% बढ़ जाएगा देखे इसके बाद लिखता है 30 मई तक आपका चलेगा देखे एक मई से आपका नमांकन में start होगा और 30 मई तक चलेगा उसके बाद आगे लिखता है नमांकन की परकिरिया जून मा के अंतिम सब्ता में यानि 30 जुन तक पूरी कर ली जाएगी तो आपको पता है कि मई में online आवेदन होगा इसमें तो lockdown का कोई इसू है नहीं जुन में आपका lockdown हट जाएगा उस समय तक आपका यह लोग नमांकर लेंगे जुलाई से क्लास से स्टार्ट हो जाएगा तो आप देख सकते बहुत बड इन और सिटी में जो आपका सत्र वीलम रहता है इसके लिए इन और सिटी ने सभी इन और सिटी ने फैसला लिया है कि हम एक मई से ही online आवेदन शुरू कर देंगे तीस मई तक online आवेदन अपने पोटल पर लेंगे अब सबसे बड़ा सवाल कि आवेदन कैसे करेंगे तो ए आपर बेठे एटे online आवेदन अपने मुबाइल सहीं कर सकते हैं रहा बात की फोटो कैसे तालेंगे अपना सिग्नेचर कैसे डालेंगे तो उसका भी आपको पूरा उपाय बता दिया जाए कैसे आप मोबाइल से करे उसके फोटो को जितना चाहिए उतना उसको छोटा कर सक तो चैनल पर बने रही अंतिम तक आपका बिहार में असनातक नमांकन में पल-पल की ख़वरे प्रवाइट कराए जाएगा जितना भी आपका इनवर्सिटी यह जहां का भी उसका एक एक न्यूज हमारी टीम आपको प्रवाइट कराएगी यहां पर देख सकते हैं पिछले सा हजारो चातर पार्ट वन में दाखिले से वनचीत रागे देखिए हम चातर हित में बात करते हैं इसलिए पहले आपको बता दियते हैं पिछले साल बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिनका नमांकन नहीं हो पाया था इसलिए मैं यह बार बार बोल रहा हूं कि इस वीडियो को शेयर कर दिजिए बिहार में असना तक नमांकन इनवर्शिटी मैनेजमेंट इनफॉर्मेशन सिस्टम से मतलब ऑनलाइन आवेधन से ही होगा इस बार भी आपको अगर लग रहा है कि ऑफलाइन होगा तो ऑफलाइन नहीं होने वाला है ऑनलाइन आवेधन होगा जैसे वीडियो को लाइक कर दिजिए बहुत सावे श्टुएंट पूछ रहे हैं कि बिहार में नमांकन कब होगा क्योंकि रिजल्ट निकलते लगभग एक महिना होने को जा रहा है तो आपका नमांकन के लिए ऑनलाइन आवेधन एक मई से लिया जाएगा जितना हो सके वीडियो को लाइक कर दिजिए शेयर कर दिजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बायन टेक केर